चलू भाई अब हम्रे मन देखब और शद्य पौधा गिलोए कर बारे में गिलोए लगिन माटी और जलवायू के सन रहक चाहिए इकर लगिन उसनु कटी बंधिय ठाओं में 300 मीटर उच ठाओं रहक चाहिए बालू पक्षन से भरल या की बंजर से लेके दोमट चिकन माटी में इकर खेती करल जाय सके रहक खेत में पानी नी जमा है चाहिए इकर विशेज ध्यान रखो अब उन्नत प्रभेद इकर लगिन उन्नत प्रभेद है आई सी दू आट एक नौ पाँच नौ और आई सी दू आट एक नौ साथ नौ बिहिन कर दर चैर सो पौधा प्रती हेक्टर जदी रही तो बहुत बढ़िया बिहिन लगा कर बेरा मैं जुन में गठा के बनाय देऊ और बहरिस कला में इके रोईब देऊ लगा कर दूरी बिहिन लगा कर दूरी पांच मीटर से पांच मीटर रहेक्ट चाहिए माइंद और उर्वरक कर प्रयोग माइंद और उर्वरक प्रति पौधा 20 ग्राम यूरिया और 40 ग्राम सिंगल सूपर फौसफेट लगा कबेरा दे देख चाहिए बढ़ियां विकास लगिन जाड कला में दू से तीन धाउं और गरम कला में चैर से पाँच धाउं पटाय देख चाहिए अब तोड़िक और कोड़िक फसिल अप्रिल मैं में काटेक नियर होय जैल तो इवेरा में इके काइट लेओ इके छोटका छोटका टुकरा में काइट के रोध में सुखाय देव एक से तेड़ बारिस में पतै मन काटेक नियर होय जैल अब इकर उप्योगी भाग कौन-कौन है इपोधा कर पतै और डाइर बहुत कामकर चीज है इकर अलावे रस और इकर सत्व यहो बहुत उप्योगी है एक हेक्टर से चालिस कुटल हरियर गिलोई मेल जैल सुस्क बेल कर उत्पादन आठ कुटल प्रती हेक्टर होयल अब इकर उप्योग केसन करल जैला पीलिया यक्रित विकार कब्स मधू में अइद का पियास लागेक जवार माने की पुखार उल्टी एक खोखी दमा चक्कर एक चरम रोग पेचीस और गेठिया विमारी मन में इकर बहुत उप्योगी दवा बनेल